बहुत समय पहले की बात है सर्यु रदी के किनारे अयोध्या नाम का एक सुन्दर राजित है अयोध्या के राजा थे राजा दश्रत उनकी तीन रानिया और चार पुत्र थे राम, लक्ष्मन, भरत और शत्रुगन जब राजा दश्रत ने राम को राजा बनाने की घुशना की तब सभी लोग बहुत खुश हुए लेकिन रानि केकई खुश नहीं थी महाराज, क्या आपको याद है आपने मुझे दो वचन दिये थे आज उन वचनों को पूरा करने का समय आ गया है मेरा पुत्र, भरत, राजा बने और राम चौदा वर्ष के वनवास को जाए राजा दश्रत की आज्या पाकर राम और लक्ष्मन सीता के साथ चौदा वर्ष के वनवास के लिए चले गए पंचवटी में सीता माता ने एक सुनहरे रंग के मृग को देखा सीता माता की इस बात को सुनकर श्री राम मृग की खोज में जंगल की ओर निकल गए बहुत देर हो गई रभु राम अभी तक लोटे नहीं लक्ष्मान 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 देखो प्रभु तुम्हें अपनी सहायता के लिए पुकार रहे हैं यह माते यह मुझे किसी मायवी शक्ती का कार्य लग रहा है आप चिंतित ना हो भहिया जल्दी घर लोटाएंगे नहीं लक्ष्मान मेरी आज्या का पालन करो जाओ प्रभु को तुम्हारी सहायता की आवश्यक्ता है ठीक है माते किन्तु आप इस लक्ष्मान रेखा को पार नहीं करना रावन को ज्यान था कि वो लक्ष्मान रेखा को पार नहीं कर पाएगा इसलिए उसने साधू बनने का ढोंग रचा और सीता माता को उठा कर ले गया बिक्षाम बेवी बिक्षाम बेवी हे मुनिवर भिक्षा स्विकार कीजिए हे देवी एक साधू का इतना अनागर घर के दुआर से ही बिक्षा देकर भेजना चाहती हूं जाओ नहीं चाहिए तुम्हारे बिक्षा नहीं नहीं मुनिवर रुकिये मैं आती हूं पापी रावर्ण मुझे उठाकर ली जा रहा है। राम और लक्षमन सीता माता को कुटिया में ना पाकर बहुत चन्तित हुए और उनकी खोज में निकल गए श्री राम लक्षमन और हनुमान ने लंका पर चढ़ाई कर दो और राम और रावन का युद्ध हुआ जिसमें श्री राम विजई हुए इसलिए इस दिन को विजए दिश्मी कहा जाता है यह तोहार बुराई पर अच्छाई की जीता ततीक माना जाता है ऑची का युआ झाओाई